गाजर के बीच तैयार करना सिखाने वाला हूँ तो पूरा प्रोसेस आपके साथ शेयर करूँगा गाजर के शीट्स भी आपको दिखाऊंगा तो यह आप जो है आपके घर में रख्युई गाजर ले लीजी और करीबन इतना हिस्ता गाजर का आप कार दीजिए यह देखिए तो यह आपने इस हिस्से को काड़ दिया है अब इस हिस्से से जो है वो हम न्यो न्यू शूट्स जो है वो ग्रो करवाएंगे तो कैसे ग्रो कराेंगे आपको मैं बताता हूं तो वीडियो में अंतक बने रहेगा चैनल पे नए है तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बैल आइकन जरूर पैस कीजिएगा तो ये आप देख सकते हैं कि गाजर का उपर का हिस्सा जो है वो मैंने ले लिया है जिसको अक्सर हम वेश समझ के जो है वो फेक देते हैं तो अब मैं क्या करने वाला हूँ आपको दिखाता तो इस पानी के अंदर जो है वो बनाने वाला हूँ तो थोड़ा सा पानी आप ले लिजीगा इतना कि जिसमें ये गाजर का जो नीचे वाला हिस्सा है वो ढूप जाए अगर ज्यादा पानी हो तो पानी को आप जो है वो कम कर लिजे ये देखे डारेक्ट सोल में नहीं ल बताऊंगा कि कितना समय के बाद आप इसको मिट्ति में लग लग객 में शेयर करने वाला हूँ तो यह मैंने पानी ले लिया है और इसको मैं रख़़ँगा मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ आप देख सकते हैं कि साथ से दस दिन के बाद इसमें जो है न्यूर शूर्ट से या मैंकों की जो नए ने पत्ते हैं वो आने लगे हैं और ग्रोथ भी ओवरॉल काफी हेल्थी है अगर आप नोटिस करें तो साइड में आपको जो है वो कुछ रूट फॉर्मेशन भी जो है नजर आ जाएगा तो यह एक अच्छा इंडिगेशन है कि इसके अंदर रूट फॉर्मेशन भी हो गया है रूट जो है इसकी जल्दी ग्रोथ में हमारी हेल्प करने वाले हैं तो लगबग लगबग दस दिन के अंदर और कभी-कभी थोड़ा सा ज्यादा भी हो जाता है त कर दीजेगा किसी भी तरह की मिट्टी आप ले सकते हैं क्योंकि आप मुझे इसे गाजर नहीं उगानी है वह तैयार करवाने है तो नीचे का इससा डाल दीजिए उपर का इससा जो है आपको ऐसे छोड़ देना है यह आप लगा दीजिए एक वीक तक आपको जो है उसको सनलाइट से थोड़ा सा बचाना पड़ेगा और याद रखे ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है पानी का विशेज ध्यान रखना है शरुवाती दोर में अगर आपने ज्यादा पानी इसके अंदर जो है वो डाल दिया तो आप समझ लीजिए कि आपका जो नीच अब्चर बनाके मत रखे तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ तो फ्रेंड्स वेल्कम करता हूं लगबग लगबग एक महीने के बाद तो आप देख सकते हैं कि गमले में उगाने के एक महीने के बाद जो हमारा गाजर हमने उगाया था वेशे उसके अंदर फ्लावर दोर है यह budding ही है क्योंकि flower जो है इसका काफी बड़ा होता है white color का और बहुत ही beautiful होता है तो उसी पे जो है वो shade formation शुरू होता है तो मिलते हैं next update के साथ तो friends welcome करता हूँ आपका लगबग लगबग दो महीने के बाद आज हमारी गाजर को उगाएवे दो महीने हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि उसके उपर कितने सुन्दर सुन्दर white color के जो flower है वो उगे है और गाजर का जो फूल होता है जैसा कि मैंने आपको बताया कि काफी बड़ा size होता है और एक ही फूल के अंद और बहुत सारे छोटे flower और छोटे flower में भी सिंगल सिंगल फ्लावर इस टाइब का formation जो है वो दिखाए देता है यहां पर आप देख सकते कि करीबन करीबन धाई महिने के आसपास आप देखेंगे कि जो शीड फॉर्मेशन है वो भी शुरू हो जाता है फ्लावर सारे नहीं होता है तो आप देख पाएंगे कि कितना हेल्थी शीड फॉर्मेशन जो है यहां पर हुआ है तो यह देखे जब जैसे फ्लावर जो है वो मैच्छे और होता है तो ऐसे छोटे छोटे आपको यह दिखा तो पास से मैं बिलकुल दिखाने ही कोशिश करता हूं यह दे तीन महिने जो है इसको हो चुके है और आप देखे इसके पर जो शीड फॉर्मेशन है वो हो चुका है शीड भी आप जो है वो आइडेन्टीफाई हो जाते हैं यह देखे दूसरा जो फ्लावर था उसके उपर भी आपको शीड देखने को मिलेंगे यह देखे कितना तो ग्रीन से थोड़ा थोड़ा ब्राउन यह जो होने लगते हैं प्लांट के अंदर ही तो अभी इनको कलेक्ट करने का जो सही समय है वो नहीं आया है लेकिन शीड आपको बिलकुल दिखाए देंगे जीरे की तरह जो है वो कुछ शीड इसके नजर आते हैं हाला कि उससे यह डिफ्रेंट होता है तो यह देखी काफी शीड फॉर्मेशन जो है हुआ है तो फाइनली एक और अपडेट के साथ हम मिलेंगे तो फ्रेंड्स वेलकम करता हूं आपका तीन महीने के बाद जब हमने गाजर को शुरुआत से होगा और एंड तक तो तीन महीने आज हो है और बिल्कुल सही समय आ चुका है कि इसके बीजों को जो है वो कलेक्ट कर लिया जाए और नेक्स्ट सीजन मतलब विंटर में यह ग्रो होंगे तो उसके लिए पूरी तरह से इसको जो है वो स्टोर भी करके रख लिया जाए ताकि अच्छी और हेल्दी गाजर हमें मिल स होते हैं तो अब इनको गाजर के बीज को जो हो एक करके निकाला जाएगा बिल्कुल पास से आपको मैं गाजर के जो बीज है वो दिखाऊंगा तो पास से भी कट कर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा समय बहुत ज्यादा जो है इसके शीड को कलेक्ट करने में लगता है तो मैं जो है उसके पूनर की में ले रहा हूं और वह बिल्कुल सही तरीके से जो है वो कट करिएगा नीचे चोटी-चोटी पटली डंडिया होते हैं जिस पे यह शीड जो है वो लगे होते तो सही तरीके से पतली-पतली डंडियों को आप काट दीजे तो आपके पास जो गाजर नहीं होता और स्रीड कलेक्शन भी काफी टाइम कंजूमिंग और हार्ड वर्किंग जो है वो होता है तो ये आप देख सकते हैं कि गाजर के जो बीज हैं वो मैंने पूरी तरह से कलेक्शन देखे मैंने शुरुआत में आपको बताया कि जीरे की तरह नजर आते हाला कि जो रिष्षे हैं वो जीरे पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे तो काफी श्रीड जो हैं वो कलेक्शन होए हैं और अभी एक ही पोर जो हैं मैंने बड़ा सा निकाला बहुत सारे पोर लिए नजर आ जाएंगे तो आप भी इस तरीके से गार्यर के शीड जो हैं वो कलेक्ट कर सकते हैं तो अब मैं बात करता हूं इनको स्टोर करने की तो स्टोर करने के लिए दो दिन गर्मी है तो अच्छी तरह से जो है वो धूप में सुखा दीजिए ताकि इसका सारा मॉस कि जो राख है या फिर जो गोबर के उपले की जो राख बनती है उसमें भी डाल कर आप रख सकते हैं तो उमीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेर कीजिए और चैनल क को सब्सक्राइब करना ना भूले बेल आइकन जरूर प्रैस करें थैंक्स फोर वाचिंग माई वीडियो और वे विल मेट इन नेक्स वीडियो